जम्मू Kashmir में तारीखी Mughal Road खोलने के ऊपर लगातार सियासत भी देखने को मिलती है। हर बार आवाम को अपील जो है वो करनी पड़ती है और उसके बाद सरकार की तरफ से हरी झंडी जो है वो दिखाई जाती है। आज की बात करें तो अब भी लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि सड़क राब्ता जो है वो बहाल किया जाए। लोग जो है वो काफ़ी परेशान हैं। इस मुतल्लिक जो है वो हमारे साथ साबिक एम एल ए राजौरी व बार एसोसिएशन के सदर हैं, इनसे जानेंगे। कमर साहब, कैसे देखते हैं, हर बार लोगों को सरकार से जो है वो अपील करनी पड़ती है कि Mughal Road का रास्ता जो है वो खोला जाए और इस बार भी वही देखने को मिल रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
वेलकम। देखिए, बड़ी अफसोस की बात है कि बारहा गवर्नर इंतज़ामिया से ये अपील करनी पड़ती है वहाँ रजौरी पुंछ को और Kashmir को कि Mughal Road को खोला जाए। रोड अब वहाँ बर्फ़ चोटियों पर तो चोटियों पर बर्फ़ रही है, बाकी रोड तो खाली पड़ी है, साफ़ ही कर दी है गवर्नमेंट ने। तो अभी तक इसको खोल नहीं जा रहा है। अब लोगों को क्रॉस करना है, माल मवेशी वाले लोगों का है, बीमारों का है, स्टूडेंट्स का है, बाकी लोगों का आपस में राब्ता है। वो उधर भी अपना इस मुल्क का हिस्सा है, इधर भी अपने मुल्क के हिस्से से है, कोई ऐसी बात नहीं है कि किसी को परमिशन लेके जाना है। तो इसमें हर बार जो इंतज़ामिया ये सर्द मेहरी से काम लेती है और ये बड़े अफसोस की बात है कि बार बार इनसे अपील करके खुलाई जाती है। फिर फौर इसको जैसे जैसे बाकी रूट्स खुलते हैं इसको भी खोल दिया जाए, इसको ब-, प-, इसको बंद रखने की क्या जवाज़ियत बनती है। तो ये
माना जा सकता है कि जो जम्मू से श्रीनगर नेशनल हाईवे है उसके ऊपर भी कई बार जो है वो परेशानियां लोगों आती, को आती हैं। क्या अगर ये रास्ता जो है वो बहाल हो तो लोगों की परेशानियां हल भी हो सकती हैं?
देखिए, ये सबसे इजी रूट इस वक्त साबित हो रहा है Mughal Road जो हमारा है। बदकिस्मती ये है कि इसको Mughal Road के नाम से पुकारा जाता है और ये Mughal Road का जो एक कंसेप्ट है ये एक दो पी जो नस्लें हैं ना इनके जहन में समाया हुआ है, इसको आप यहाँ निकाल नहीं सकते हो। ये जो आइडियाज़ है ना, बैटल ऑफ आइडियाज़, और इसको जो लोगों के दिल के अंदर समाई हुई बात है इसको ऐसे निकली निकलती। हमारी इंतज़ामिया से है कि जिस ढंग से आप इसको टैकल कर रहे हो और जितना रामबाण वाली रोड पे आप खर्चा कर रहे हो उसकी रेस्टोरेशन के लिए, उससे आधा खर्चा यहाँ पे किया जाए तो ये बारह महीने का रोड चलता है। पूरा अपना है, पूरा हर तरफ अपने मुल्क का हिस्सा है, इधर भी हिस्सा है, उस तरफ अपना हिस्सा है। तो इस सिलसिला में जितना काम भी हो रहा है, हाँ, ये लोगों के मफाद में, लोगों के इंटरेस्ट में है। अब हमारे लोगों को मूव करना यहाँ पर रजौरी और इस शारा और नीचे सेक्टर में, जम्मू सेक्टर में पूरी गर्मी हो चुकी है और माल मवेशी यहाँ रख के लोगों के लिए गुजारा करना बहुत मुश्किल हो चुका है। तो हमारी दोबारा गवर्नर सबसे ये गुजारिश है, हम गुजारिश ही कर सकते हैं कि मेहरबानी करके इस रोड को खोला जाए, कोई रुकावट है ही नहीं, मिलिटेंसी नहीं है, सब इलाका साफ़ है। तो इसको बंद करने की क्या जवाज़ियत है। और इससे खामखा लोगों के दिल के अंदर एक रिजेंटमेंट जाती है, चाहे वो Kashmir से हो चाहे इधर से हो। इसमें क्या है, इतना बड़ा मसला बन चुका है कि इस रोड को आप बार बार बंद रखते हो, अब एक महीना के बाद आप क्यों खोलोगे? अब अब जो है वो रूट साफ़ है, रूट साफ़ होने की वजह से लोगों को अलो किया जाए इधर उधर आने के लिए।
कमर साहब, आपने भी कानून साज असम्बली के अंदर जो है वो कई बार ये चिल्ला चिल्ला के कहा था कि यहाँ पे एक जो टेन टनल जो है वो तमीर किया जाए। वहीं 370 मनसूख होने के बाद सरकार की तरफ से भी ये कहा गया था कि आ, कुछ जो लवाजमात थे वो मुकम्मल किए गए हैं, लेकिन उसके बाद जो है वो शुरू किए जाए। इसके ऊपर जो है वो कैसे देखेंगे?
सर, हमने सुना है टनल तो जो डीपीआर थे खुदा जन्नत नसीब करे मुफ्ती साहब को उन्होंने बनवाया था। उसके बाद जो हमारी कोलिशन सरकार थी पीडीपी और बीजेपी की, उसके अंदर तो दोबारा डिटेल डीपीआर मांग लिए थे जब हमारी महबूबा मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर जम्मू Kashmir थी। उसके बाद वो बस्ता खामोशी में पड़ गया, क्योंकि तीन सौ सत्तर के हटने के बाद सरकार और कामों में लग गई कि यहाँ के लोगों को कैसे हरासमेंट की जाए, यहाँ के लोगों को कैसे परेशान किया जाए, बेरोज़गारी को कैसे बढ़ाया जाए और मसाइल कैसे क्रिएट किए जाए ताकि इस तरफ लोग तवज्जो न कर सके। बहरहाल सुनने में आया कि इस Mughal Road का आपको टनल किया है, उसका टेंडर भी हुआ है, तो हमारी सरकार से गुजारिश है। और बाईपास जो दुर्जन से शोपियां बाईपास जो रोड बनने जा रही है, तीन सौ कुछ करोड़, तीन सौ तीन सौ कुछ करोड़ जो रखा है उसमें, पिछली बार जो अपने नेशनल हाईवेज मिनिस्टर थे उन्होंने एक स्टेटमेंट मैंने देखी थी पेपर के अंदर, तो उसमें रखा है। तो हम कहते हैं फौरी तौर उसको शुरू किया जाए, उस पर काम शुरू किया जाए, Kashmir की तरफ से भी किया जाए, इस तरफ से भी किया जाए। और ये पूरे मुल्क के लिए जो ये एक टनल होगा, ये संग मील की हैसियत रखेगा, ये मुल्क के इंटरेस्ट में होगा, यहाँ की फोर्सेस के इंटरेस्ट में होगा, यहाँ की अवाम के इंटरेस्ट में होगा, तो इसको डिले ना किया जाए और रोड को फ़िलहाल फिलफौर तौर पर रोड Mughal Road को खोला जाए।
वहीं जो लोग राजौरी पुंछ से डोकू की तरफ रजू करते थे या जम्मू की बात करें तो वहाँ के लोग जो हैं वो डोकू की तरफ रजू करते थे। ताहम सरकार की तरफ से फ़ैसला लिया गया था कि इन लोगों को एस आर टी सी गाड़ियाँ जो है वो फ़राहम की जाएंगी, लेकिन अब की बार भी जो है वो गुज़श्ता साल की बात करें तो तब भी लास्ट की हद पे जो है वो लोगों सरकार ने गाड़ियाँ फ़राहम की। क्या इस मुतल्लिक जो है आप कैसे देखते हो?
देखिए, इसमें मजमूई तौर पर जो इंतज़ामिया उसको तहसीलदार मुतलका से इनसे रिपोर्ट्स लेनी चाहिए और हर आदमी को प्रोवाइड करनी चाहिए, फैमिली को करनी चाहिए। ये लास्ट में पिक एंड चूज़ करके जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं उनके फ़ोन आते हैं, उनको गाड़ियाँ मिलती हैं और आम लोग जो हैं उसमें सफ़र होते हैं और उन्होंने बेचारे न जा सकते हैं न ठहर सकते हैं और अल्टीमेटली उनको प्राइवेट व्हीकल्स हायर करके जाना पड़ता है जो बहुत महंगी पड़ती है उनको। तो हमारी ये सरकार से है कि अगर आप इतना पैसा ट्राइबल के इस पर खर्च कर रहे हो और कामों के लिए था, इस साल आपने देखा होगा रजौरी का कोई प्लान ही नहीं है ट्राइबल फंड्स का, कहते कोई बड़े प्रोजेक्ट रख दिए हैं। तो ये एक माकरी है इस ट्राइबल फंड्स के साथ और ये अरसा से माकरी हो रही है, इस पर तो एक कमीशन बैठना चाहिए। कोई सरकार भी आई तो इस पर तो कमीशन बैठे ही बैठेगा। बहरहाल जो हमारा ये इनसे आज की इंतज़ामिया से कहना है कि तहसीलदार मुतलका जो है, कंसर्न तहसीलदार जो हैं, जहाँ से ये लोग मूव करते हैं उनसे लिस्टें ली जाएँ और जितनी फैमिली है बलतरतीब उनकी लिस्टें बना के उस हिसाब से उनको व्हीकल्स प्रोवाइड की जाएँ और ये पिक एंड चूज़ की जो पॉलिसी है इसको बंद किया जाए ताकि हर आदमी सुख का सांस ले।
चलिए, बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ साबिक एम एल ए राजौरी वास बार एसोसिएशन के सदर हैं, उनसे तफसीली बातचीत। साफ कहना है कि इस Mughal Road के ऊपर जो है वो सियासत ना की जाए। वहीं ये भी कहा है कि ये अगर Mughal Road के नाम पे शायद सड़क ना होती तो अब तक जो है वो रास्ता वागजार भी होता, लेकिन जो लोग डोकू की तरफ रजू करते हैं उनको भी जो है वो काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं ट्राइबल्स महकमा की तरफ से जो गाड़ियों की दस्तयाबी जो है वो इससे पहले की जाती थी, वहीं उसके मुतल्लिक भी साफ कहना है कि लोगों को बर वक्त जो है वो गाड़ियाँ फराहम की जाए ताकि लोगों को फ़ायदा जो है वो इस मुतल्लिक पहुँच सके।